बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम dear friends, these practicals belongs to entomology. तो Entomology का जब आपने प्रैक्टिकल करने हैं उस वक़्त आपको कौन सी डायग्राम्स पे फोकस करना है, किस माउथ पार्ट के बारे में आपसे पूछा जा सकता है, वो सब कुछ हम कवर करेंगे। लेकिन आपको मैं पहले से बता दूं कि ये वीडियो दो लेक्चर्स में होगी। एक में आपको ये नोटबुक वाले प्रैक्टिकल्स बताऊंगा और एक जो दूसरी वीडियो होगी उसमें असल में वो भी इसी से रिलेटेड होगी, लेकिन उसमें कुछ चीज़ें ऐसी होंगी जो कि यहाँ पर मौजूद नहीं होंगी। तो that's why कोशिश करना कि वो दूसरी वीडियो भी आप लाजमी देखना, क्योंकि वहाँ पर माउथ पार्ट्स के बारे में ज़िक्र होगा, तो वो आपको डायग्राम्स बनानी पड़ेंगी, आपसे पूछेंगे, लिखवाएंगे आपसे, ठीक है। ओके गाइस, स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले दोबारा से बता दूँ, आप अगर इस चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करो, लाइक करो, दोस्तों के साथ शेयर करो, इल्म को फैलाओ, ठीक है, और पाकिस्तान की तरक्की में हेल्प करो। ओके गाइस, यहाँ पे देखिए इकोलॉजिकल नोट्स हैं हमारे पास। सबसे पहले है आंट्स के बारे में। Ants belongs to kingdom Animalia, phylum Arthropoda, class आपके पास है इंसेक्टा, ऑर्डर हिमनोपिटेरा, ठीक है। ऑर्डर कौन सा है? हिमनोपिटेरा फॉर्मिसीडियाई, और उसके बाद आपने इसका जीन्स और स्पीशी नेम भी तैयार करेंगे। उसके बाद मेन जो फोकस आपने हर एक एनिमल में करेंगे उसका फीडिंग हैबिटेट, उसके ब्रीडिंग के बारे में बात करेंगे। अगर उसमें कुछ यूनिक फीचर है तो वो भी आप उसके बारे में भी याद रखेंगे। जैसा कि मैं आपको बताता हूँ, एक इंसेक्ट है जैसे कि स्पाइडर। स्पाइडर के अंदर एक यूनिक फीचर रहता है कि उसमें कैनिबलिज्म का एक मैकेनिज़्म होता है, जिसमें जो फीमेल और मेल स्पाइडर हैं, जो फीमेल स्पाइडर है वो after the mating male spider को खा लेती है, ठीक है। That is a unique feature जो उसी के अंदर मौजूद है। तो इस तरह से, ठीक है, इकोलॉजिकल इंपॉर्टेंस आपको आनी चाहिए और यही मेन तीन चीज़ें होंगी जो आपको कवर अप करनी है। That is again आपके पास पिक आ गई, और ये पिक किसकी है देखिए ज़रा गौर से। It is about the house fly Musca domestica, ठीक है, कंपाउंड आइज, एंटीना, हेड, तो ये देख लें आप, ठीक है। Okay, house fly, kingdom Animalia, phylum Arthropoda, class Insecta, order Diptera. अच्छा, डिप्टेरिया ऑर्डर में एक यूनिक फीचर रहता है जो आपको पता होना चाहिए। यूनिक फीचर हम हमेशा, क्योंकि आपको पता है कि ये क्लास इंसेक्टा है, क्लास इंसेक्टा में ना यूनिक फीचर ये रहता है कि यहाँ पर ना टू पेयर ऑफ विंग्स होते हैं and three pairs of legs होते हैं इंसेक्ट्स के अंदर। But spider is not in an insect, ये याद रखना। स्पाइडर की आठ टांगें होती हैं, वो एक इंसेक्ट नहीं है, ठीक है। तो वो क्लास इंसेक्टा से नहीं बल्कि क्लास एरिक्नेडा से बिलोंग करेगा। ओके, तो ऑर्डर हम डिप्टेरिया की बात करें तो डिप्टेरिया में क्या होता है कि यहाँ पर जो टू पेयर्स ऑफ विंग्स हैं वो होते ज़रूर हैं, लेकिन उसके जो पहला पेयर ऑफ विंग है वो ठीक ठाक है, लेकिन जो दूसरा पेयर ऑफ विंग होता है ना वो रिड्यूस हो जाता है। तो वो रिड्यूस होने के बाद वो किस में चेंज हो जाएगा, that is changed into the halteres, तो वो हाल्टर में चेंज हो जाता है। Family Muscidae, Musca and Musca domestica.
अच्छा, एक इंपॉर्टेंट चीज़, जब आप स्पीशी नेम लिखेंगे ना तो आपको पता है कि आपको जींस का नेम कैपिटल और स्पीशी या पुरानी चीज़ होगी, लेकिन समटाइम ना हम लिखते वक्त भूल जाते हैं कि आपको वो उसको अंडरलाइन करना है, तो आप उसको लाजमी अंडरलाइन करना है। फीडिंग हैबिटेट देखें, इसका ब्रीडिंग हैबिटेट देखें, और इसकी अगर इंपॉर्टेंस है तो वो भी आपने लाजमी कर लेनी है, और along with the unique feature. ये किस चीज़ की डायग्राम है, जल्दी से गेस कीजिए। कंपाउंड आइज हैं, जॉज हैं, सिक्स ज्वाइंटेड लेग्स हैं, ठीक है, स्टिग्मा है, ट्रांसपेरेंट विंग्स हैं। It is about the dragon fly, ठीक है, जिसको हम क्या कहते हैं पंजाबी में ड्रैगन फ्लाई को, जल्दी से बोलिए, जिसको आप कहते हैं पंजाबी में जहाज़, ठीक है, जहाज़ बोलते हैं ना, that is about. Okay, यहाँ पे देखते हैं इसकी classification. Kingdom Animalia, phylum Arthropoda, class Insecta. अच्छा, ये ना पेपर के लिए भी इंपॉर्टेंट रहती हैं, जैसा कि पेपर में बहुत सारे एमसीक्यूज आपसे बन पूछे जाएंगे। इकोनॉमिक ज़ूलॉजी आप शायद पढ़ेंगे, बिल्कुल पढ़ेंगे, आपका सब्जेक्ट भी है। Entomology आपने पढ़ चुके होंगे, Entomology के सारे टॉपिक्स मैंने ना कवर अप किए हुए हैं, उसका सिलेबस से लेके ईच एंड एवरीथिंग। तो आपने वो वीडियोस ना लाजमी तौर पे देखनी है, फ़ायदा होगा तो आप चैनल सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए वीडियो को, ठीक।
कर लें, है।
ब्रीडिंग सीजन की बात कर लें, इकोलॉजिकल इंपॉर्टेंस, तो ये सारी चीज़ें आप दोबारा अगेन वही, काफ़ी लंबा कंटेंट है इसका, तो आप ये करेंगे, ठीक है। बटरफ्लाई देख लें, होप सो जल्दी से hurry up hurry up hurry up. अच्छा, डायग्राम्स अगर नहीं बना पा रहे ना आप लोग, तो आप लोग इंटरनेट से, जैसा कि मैं लिखूंगा बटरफ्लाई ड्राइंग, उसको डाउनलोड करूंगा, उसकी पिक निकाल लूँगा, वो लगा दूंगा, ठीक है। बटरफ्लाई लेपिडोप्टेरा, ऑर्डर ला, या, याद रखना है लाजमी तौर पर, ठीक है। इसका क्या है, Lepidoptera. Feeding habitat, breeding seasons, ये आप सारी चीज़ें करेंगे। Okay, guess what it is, what insect है, बॉडी के तीन रीजन है, हेड होगा, थोरैक्स होगा, एब्डोमेन रीजन मौजूद होगा, ठीक है। ओके, यहाँ पे नीचे इकोलॉजिकल इंपॉर्टेंस, हाउस क्रिकेट, इसका देख लें ऑर्डर, ठीक है, Orthoptera, feeding habitat, breeding seasons, ecological importance, ठीक है, ये आपको याद करने हैं। अच्छा, ये पूछेंगे आपसे इकोलॉजिकल इंपॉर्टेंस के ऊपर नोट्स लिखवा सकते हैं। हो सकता है कि वो आपको क्वेश्चन नंबर टू में कहेंगे तीन स्पेसिमन हम आपको देते हैं, आप तीन स्पेसिमन को पहले आइडेंटिफाई करें, फिर उसके क्लासिफिकेशन लिखें। ये ऐसे ही क्वेश्चन बनेंगे, बुक, वाइवा, उसके बाद वो एक पूरा आपको प्रैक्टिकल लिखवाया जाएगा, जो मैंने बोला था कि माउथ पार्ट्स के बारे में हो सकता है, ठीक है, कॉकरोच के माउथ पार्ट्स के बारे में। और तीसरी चीज़ आपसे क्लासिफिकेशन और इकोलॉजिकल नोट्स भी पूछे जा सकते हैं, ठीक है। तो ये वास्प आ गया आपके पास, ठीक है, हिमनोपटेरा, वैसीपीडिया, वैसीपीडियाई एंड आगे देख लें आप feeding habitat, breeding season, ecological importance. Okay, जो बच्चे कर रहे हैं ना वो इसको पॉज करें, पॉज करके इसको करते जाएं बेटा जल्दी से, हरी अप हरी अप। मेरा ख्याल टेन या इलेवन होंगे, ये आपको टेन और इलेवन एनिमल्स कवर अप करने हैं Entomology के लिए।
Cockroaches are the natural sweepers, और इनका मानना ये है कि अगर ये किसी ह्यूमन बॉडी को टच कर लेते हैं तो ह्यूमन बॉडी को टच करने के बाद भाग जाते हैं, क्योंकि इनको लगता है कि इन्होंने किसी बहुत ही बुरी भयानक मखलूक से, चीज़ से इन कॉन्टैक्ट में आ गए हैं। तो ये बहुत ही एक अजीब चीज़ है। वैसे भागना तो हमें चाहिए, लेकिन हमें टच करने के बाद वो खुद भाग जाते हैं, सिर्फ इसी चीज़ को मलहूज़ खातिर रखते हुए। ठीक है, देखें सब में वही चीज़ें आ रही हैं, ecological importance, breeding season, diagram, ठीक है, और उसके बाद क्लासिफिकेशन आ रही हैं। ओके, होप सो, बस it is going to be an end, ये तकरीबन एंड होने वाला है। तो मैं आपको बता दूं बाकी जितने भी आपके प्रैक्टिकल्स हैं सभी का डाटा यहाँ पर अवेलेबल होगा, सब कुछ आपको प्रोवाइड किया जाएगा बना बनाया, ठीक है। सो किसी भी किस्म की कोई प्रॉब्लम होगी कमेंट सेक्शन में पूछेगा लाजमी तौर पर। ओके गाइस, होप सो इंशाल्लाह नेक्स्ट जो हमारा लेक्चर होगा उसमें आपसे मुलाकात करेंगे। लेकिन उसके अलावा अगेन अपने दोस्तों से शेयर करना है लाजमी तौर पर आपने, ठीक है। अगर ये आपकी हेल्पफुल है तो आप वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। ज़ूलॉजी से रिलेटेड बहुत सारी चीज़ें मैं कवर अप करने वाला हूँ, बहुत सारी चीज़ें कवर अप कर चुका हूँ, करूँगा। डेवलपमेंटल बायोलॉजी बहुत सारे बच्चों ने मुझे बोला कि सर इसके ऊपर बनाइए, तो मैंने उसके ऊपर काफ़ी सारे लेक्चर्स उसके चैप्टर्स कवर अप किए हैं। तो गाइस किसी किस्म की अगर कोई प्रॉब्लम हो तो आप कमेंट सेक्शन में लाजमी बताना, कुछ भी चाहिए तो भी बताना। अभी तक तो वेबसाइट नहीं है हमारी अपनी कोई, लेकिन इंशाल्लाह इन फ्यूचर हम वेबसाइट भी बिल्डअप करेंगे। तो होप सो गाइस हमारे साथ कनेक्टेड रहिए, स्टे कनेक्टेड एंड अल्लाह हाफिज़।